भाई मेरे पास बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि भाई सफारी के अंदर ना बहुत सारे चेंजेस हो गए यार। पहले जो सफारी था ना यार वो हमें याद आ रहा है, और हम ना बहुत सारी चीज़ें हम डाउनलोड करते हैं कहीं की कहीं पहुंची मिलती है, हम प्राइवेट ब्राउजिंग नहीं कर पा रहे, clear history नहीं कर पा रहे, वो सब चीज़ें बहुत दिक्कत आ रही है लोगों को। सारी चीज़ें मैं एक बारी में बताऊंगा और सारी टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा सफारी से रिलेटेड। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सफारी के अंदर ना एक सेटिंग जो है वो ऑन कर लेनी है। सिंपली सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे आपको सफारी ब्राउज़र में आ जाना है। यहाँ पर ये सफारी दिख रहा होगा, इस ब्राउज़र में आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली ये डाउनलोड की सेटिंग दिख रही होगी। इसको डाउनलोड की सेटिंग ने आपके आईक्लाउड ड्राइव में होगी, इसको आप ऑन my iPhone कर लेंगे। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप जो भी चीज़ सफारी से डाउनलोड करेंगे ना वो आपके आईफोन के अंदर डाउनलोड होगी, ना कि आपके आईक्लाउड ड्राइव के अंदर सेव होगी। ठीक है, इससे मान लीजिए आपने कोई डेढ़ दो जीबी की फाइल डाउनलोड करी, ठीक है, अब वो क्या होगा, वो आपके आईक्लाउड ड्राइव पे अपलोड होना शुरू हो जाएगी, जो बैकग्राउंड में इंटरनेट खर्च करती रहेगी आपका, वो गलत है। आपके आईफोन के अंदर ही वो सेव रहेगी, उससे ये फायदा रहेगा इस सेटिंग करने से। अब यहाँ पर आपको मैं सिंपली सफारी पे आ गए हम। मान लीजिए आपको कोई भी पिक्चर या कोई भी चीज़ आपको सिंपली सफारी से डाउनलोड करनी होती है, बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ रही है ढूंढने में, भाई हमें ढूंढे कहाँ पर, वो डाउनलोड वाली गई कहाँ पर यार आखिरकार। सिंपली मान लो मैं ये इमेज आपको डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ, सिंपली कुछ भी हो सकती है, वो सॉन्ग हो सकता है, मूवी, कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग। मान लीजिए मैं यहाँ से सिंपली डाउनलोड कर रहा हूँ, ये फ्री अवेलेबल है, इस तरीके का डाउनलोड का पॉपअप सब में आता है। ठीक है, चाहे आप कोई म्यूजिक डाउनलोड कर रहे हो या फिर कोई आप एक पिक्चर डाउनलोड कर रहे हो या कोई भी, जैसे मैं इमेज डाउनलोड कर रहा हूँ, सिंपली डाउनलोड के बटन पे मैंने किया क्लिक। अभी यहाँ पर ये देखिए, ये नीचे ये देख सकते हैं, यहाँ पर ये डाउनलोड का लोगो आ चुका है बना हुआ। ठीक है, अभी ये दिखा रहा है कि डाउनलोड हो चुकी है। अब यहाँ पर इस पर मैं क्लिक करूंगा सिंपली इस तरीके से। ठीक है, अब यहाँ पर ये डाउनलोड्स में जाऊंगा और यहाँ पर ये देखिए, मैं यहाँ पर मैं ये पिक्चर या कोई भी चीज़ देख सकता हूँ इस तरीके से क्लिक करके। हाँ भाई ये आ गई यहाँ पर। अब बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि भाई हम मान लो हमने कोई इमेज डाउनलोड करी, अब उसको अपनी इमेज गैलरी के अंदर कैसे डाउनलोड करें या कैसे करें, वो चीज़ लोगों को समझ नहीं आ रही है। ठीक है, और ये डाउनलोड वाली चीज़ें जाती कहाँ है भाई ये भी तो बताओ। अभी मान लो हमने यहाँ से क्लियर कर दिया तो ये डाउनलोड वाली चीज़ गई जाएगी कहाँ, वो भी बताऊंगा। सिंपली मान लो मुझे इसको अपनी गैलरी के अंदर सेव करना है, तो सिंपली मैं क्या करूँगा, शेयर के ऑप्शन पर जाऊँगा। शेयर के ऑप्शन पे जाने के बाद सेव इमेज कर लूंगा। इससे क्या होगा, ये देखिए मेरी गैलरी के अंदर ये इमेज सेव हो जाएगी, ये देखिए। ठीक है, अब बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई हम यहाँ से मान लीजिए डाउनलोड्स ये ऐसे पड़ा रहेगा, इसको मान लो हमने यहाँ से क्लियर कर दिया इस तरीके से। ठीक है, अभी हम डाउनलोड्स में गए, यहाँ पे कोई डाउनलोड्स का शो नहीं कर रहा, तो गई कहाँ वो डाउनलोडिंग वाली चीज़ें। अब यहाँ पर आपको सिंपली फाइल्स में जाना है, फाइल्स ये आती है, फाइल्स इस तरीके की होती है फाइल्स। ठीक है, ये सब आईफोन्स में होती है। इस फाइल्स में जाना है, फाइल्स में जाने के बाद ना आप ये आप कहीं ऐसे अंदर कहीं भी होंगे इस तरीके से होंगे, लेकिन आपको बैक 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 इस यहाँ पर आ जाना है, ब्राउज के ऑप्शन इस तरीके से दिखेगा आपको। ठीक है, यहाँ पर आ गए। अब आपको ऑन my iPhone में जाना है, क्योंकि आपने डाउनलोड की सेटिंग कर रखी थी ऑन my iPhone में। ऑन my iPhone में गए, अब यहाँ पर डाउनलोड्स के फोल्डर बना हुआ होगा, इसके अंदर आती हैं आपकी सारी चीज़ें, जो भी आप डाउनलोड करेंगे ना वो सारा डाउनलोड्स के फोल्डर के अंदर आएगा। जैसे मैंने इमेज डाउनलोड करी थी ना, देखिए ये रही डाउनलोड्स के फोल्डर के अंदर आई है। उससे पहले मैंने जो भी चीज़ें डाउनलोड कर रखी थी, देखो ये सारी की सारी डाउनलोड्स के फोल्डर में आई हैं। तो यहाँ पर आपकी एक कंफ्यूजन मेजर वाली दूर हो गई। अब हम यहाँ पर अपनी नेक्स्ट ट्रिक के ऊपर चलते हैं कि भाई यहाँ पर बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ रही है कि भाई ये जो है ना ये नीचे आ गया यार, ये कोई ऐसा तरीका है कि हम इस, इस ये जो टैब है, ये जो टैब है इसको ऊपर ले जा सकें। हाँ भाई इसका एक तरीका है। ठीक है, अब यहाँ पर आप मान लीजिए इस तरीके के होंगे तो आपको ए ए वाला बटन शो नहीं करेगा। आपको कोई एक वेबसाइट खोल लेनी है, ट्राई लाइक गूगल डॉट कॉम कुछ भी खोल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए ए वाला बटन आ जाएगा। अब इस पर करेंगे क्लिक इस तरीके से। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शो टॉप एड्रेस बार दिख रहा होगा, इसको मैं ऐसे कर दूंगा तो देखिए ये वापस ऊपर आ चुका है नॉर्मल कंडीशन के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों को दोबारा इसको वैसे ही करना है तो सिंपली मैं इसको इस पर क्लिक करूंगा, ठीक है, इसको मैं नीचे करूंगा बॉटम। अब इसका ये फायदा होता है कि यहाँ पर आप ना सिंपली नेक्स्ट ट्रिक की बात करें, यहाँ पर सिंपली आप लेफ्ट स्वाइप करके अपने टैब्स के अंदर इंटरचेंज कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से मैं अपना न्यू टैब खोलना चाहता हूँ, ये देखिए न्यू टैब आ गया। इस तरीके से मैं इसे इंटरचेंज कर सकता हूँ। अब यहाँ पर नेक्स्ट दिक्कत जो होती है वो शुरू बहुत सारे लोगों की ये होती है कि भाई हमें प्राइवेट ब्राउजिंग करनी है जिसके अंदर हिस्ट्री ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए, हम जैसी प्राइवेट ब्राउजिंग करें वो कैसे करेंगे भाई। उसके लिए ना आपको सिंपली ये दिख रहा है ये वाला, इसको ऐसे करके प्रेस करके रखेंगे ना तो ये देखिए न्यू प्राइवेट टैब का ऑप्शन आ गया। इसको आपको होल्ड करके रखना है ऐसे करके, ठीक है। ये न्यू प्राइवेट टैब का ऑप्शन आ चुका है। अब यहां पर मैं क्लिक करूंगा तो ये देखिए ये प्राइवेट ब्राउजिंग private mode जो है वो शुरू हो चुका है। अब यहां पर मैं कुछ भी सर्च करता हूं, ठीक है, और ये सारा प्राइवेट मोड है, ठीक है। मैं इसको ऐसे करके देख सकता हूं कि मेरे इसके अंदर कौन कौन से वो टैब्स खुले हुए हैं। सिंपल एक ही टैब है और ये प्राइवेट टैब है, ठीक है। अब यहां से अगर आपने अपनी सर्च वर्च सब कुछ कर लिया तो याद रखें इस प्राइवेट टैब को ना बंद करना ना भूलें। इसको बंद कर सकते हैं आप स्लाइड करके भी, ऊपर से कट करके भी बंद कर सकते हैं। मैं आपको स्लाइड करके दिखा देता हूँ। ये आपका टैब बंद हो गया प्राइवेट ब्राउजिंग का। अब आपको नॉर्मल में जाना है। नॉर्मल में जाने के लिए आप सिंपली इसको प्रेस ऐसे दबाएंगे और ये प्राइवेट लिखा हुआ है, यहाँ पर नॉर्मल थ्री टैब्स आ जाएंगे आपके इस तरीके, जो भी पहले खुले हुए थे वो आ जाएंगे। प्राइवेट टैब आपका बंद हो चुका है, ठीक है। ये तरीके से आप आजमा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं कि भाई हमारे ना मल्टीपल टैब्स एक साथ खुले रहते हैं, हमें उसको एक साथ बंद करना है। भाई इतने सारे टैब मैं क्या करूं, इतने सारे टैब का। सिंपली आप इसको प्रेस करके रखेंगे नीचे इस वाले आइकन को ऐसे प्रेस करके रखा, क्लोज ऑल थ्री टैब। इन्होंने बता दिया क्या कि भाई तीन टैब खुले हुए हैं, आप तीनों को बंद करना चाह रहे हैं तो एक बारी में कर सकते हैं। अगर ये जो टैब है सिर्फ इसी को बंद करना चाह रहे हैं तो इसी को कर सकते हैं। प्राइवेट पे जाना है प्राइवेट पे जा सकते हैं। मान लो मैं क्लोज ऑल थ्री टैब कर देता हूँ तो ये देखिए सारे टैब बंद कर देगा, ये सारे टैब बंद कर देगा। देखो कोई भी टैब नहीं है इसके अंदर, ठीक है, एक ही टैब है, वहां पर हम सर्च कर सकते हैं अपनी सिंपल तरीके से। अभी यहाँ पर बहुत सारे लोगों को हिस्ट्री डिलीट करने में भी दिक्कत आती है सफारी ब्राउजर में। मैं सारी चीजें बेसिक लेवल से बता रहा हूँ। बहुत सारे लोग यार ये आके ना कमेंट करें अबे भाई ये तो मैं पहले से पता था। भाई देखो सबको सब चीजें पहले से नहीं पता होती, कुछ चीजें आपको भी नहीं पता होंगी इसमें, कुछ चीजें किसी और को नहीं पता होंगी, तो ये चीजें होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये बुक जैसा ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करना है। अभी यहाँ से आपके पूरे आईफोन के सफारी ब्राउजर की हिस्ट्री आ जाएगी। अब मान लीजिए आप इसको हिस्ट्री को क्लियर करना चाहते हैं, क्लियर पे करूंगा क्लिक। अभी आपसे पूछेगा कि आप इसको सारी हिस्ट्री डिलीट करनी, जब जब तक आपने इसमें कुछ भी सर्च किया है सारी हिस्ट्री करेंगे तो ऑल टाइम, मतलब सारी हिस्ट्री क्लियर हो जाएगी जितनी भी अभी तक आपने शुरू से लेकर एंड तक करी होगी। टुडे एंड यस्टरडे पे क्लिक करेंगे तो आज और कल की हिस्ट्री डिलीट होगी, जो भी आज और कल आपने सर्च किया होगा। टुडे में करेंगे तो हिस्ट्री डिलीट होगी टुडे की, सिर्फ आज आज की, ठीक है। अब यहाँ पर लास्ट आवर की करेंगे तो सिंपली एक घंटे के अंदर अंदर जो आपने सर्च किया होगा ना वो हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। अब हिस्ट्री डिलीट तो हो गई यहाँ से, लेकिन बहुत सारे लोग कंप्लेंट करते हैं कि भाई कैशे कैशे मेमोरी इकट्ठी होती जा रही है सफारी ब्राउजर के अंदर, वो किस तरीके से क्लियर करते हैं? वो ऐसे क्लियर करते हैं, सिंपली आपको सेटिंग्स में जाना है।
सेटिंग्स में जाने के बाद सिंपली ये सफारी ब्राउजर दिख रहा होगा, सफारी पे क्लिक करना है, ठीक है। सफारी पे आ गए नीचे, यहाँ पर आपको ना एक चीज दिखेगी, clear all history and website data. ये क्या करती है, आपके सफारी ब्राउजर को एकदम नया नवेला बना देती है, जैसा वो कंपनी से आया होता है। सारी कैशे सब चीज क्लियर हो जाती है इससे। अगर मैं इसको दबा दूंगा ऐसे करके ना, तो सब कुछ ऑटोमेटिक clear history, सब कुछ क्लियर हो जाएगा सफारी ब्राउजर में से। अब मैं दिखा देता हूं, ये देखिए सब कुछ क्लियर हो गया। मैं हिस्ट्री में जाके दिखाता हूं, कुछ भी नहीं बचा यहाँ पर, कुछ भी नहीं बचा, जैसा था वैसे ही हो गया, कोई कैशे नहीं, कुछ नहीं। तो यहाँ से आप अपने सफारी ब्राउजर को एक क्लिक के अंदर क्लियर कर सकते हैं। अभी सफारी ब्राउजर के अंदर ना बहुत सारी चीजें भी ऐड हुई हैं, बहुत सारी चीजें ऐड इन द सेंस, यहाँ पर आप वॉइस सर्च से, जी हाँ दोस्तों, आप चीजें कर सकते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा वॉइस सर्च पे, गूगल डॉट कॉम, तो ये देखिए आप गूगल डॉट कॉम यहाँ से डायरेक्ट वॉइस सर्च से सर्चिंग कर सकते हैं। ये भी अब नई चीज ऐड हुई है। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट ट्रिक की बात करते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर कोई सी भी इमेजेस डाउनलोड करना चाह रहा हूं, मान लीजिए मैकबुक प्रो की, मैं मान लीजिए कोई भी इमेजेस, मल्टीपल इमेजेस आप एक साथ डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। मैं सिंपली इमेजेस पे गया, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे ना ये वाली इमेज उठानी है, मैं इसको ऐसे करके प्रेस करके रखूंगा, ठीक है। ये वाली इमेज, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ठीक है। ऐसे करके आप यहाँ से एक बारी में मल्टीपल, मल्टीपल इमेजेस, ये वाली भी उठा ली, ये वाली भी उठा ली, और आया अपने ये खोला यहाँ पर इस तरीके से, और यहाँ पर ऐसे करके छोड़ दूंगा। तो ये देखिए ये सारी इमेजेस यहाँ पर सेव हो चुकी हैं। तो बढ़िया चीज है ये, आप यूज करिए यार। आईफोन ने इतनी जबरदस्त जबरदस्त चीजें बनाई हैं। नहीं भाई मुझे मल्टीपल चीजें नहीं करनी डाउनलोड, आप सिंपली इसको उठाइए, ऐसे करके उठाया आपने, एक सेकेंड, आपने इसको ऐसे करके उठाया, डायरेक्ट उठा के आप इसको एक बारी में छोड़ दीजिए, या आपका ये देखिए। तो गाइस अब अपनी हम नेक्स्ट ट्रिक की बात करते हैं। बहुत सारे लोगों को ना सफारी ब्राउजर में ना जरूरत पड़ जाती है कि भाई मैं डेस्कटॉप, काश ये वेबसाइट ऐसी दिखती है जैसे मैं डेस्कटॉप में खोलना चाहता हूं। मान लो आप डेस्कटॉप में वेबसाइट खोलते हो अलग दिखती है, अब फोन में वेबसाइट खोलते हो अलग दिखती है, वो कैसे करें भाई? ये ए ए मान लो मुझे ये वेबसाइट है ना, ये डेस्कटॉप मोड के अंदर खोलने की, भाई डेस्कटॉप के अंदर खोलते हैं, जैसे लैपटॉप के अंदर, पीसी के अंदर खोलते हैं, कैसी दिखेगी। ए ए वाले बटन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पर रिक्वेस्ट डेस्कटॉप वेबसाइट पे क्लिक कर दूंगा ना, तो ये जैसी देखिए लैपटॉप के अंदर जैसे बंदे खोलते हैं ना उस तरीके से ही दिखने लग जाएगी। तो ये भी बढ़िया ट्रिक है कि बहुत सारे लोगों को ना जैसे लैपटॉप में खोलने की देखना पड़ता है कि भाई लैपटॉप में किस तरीके से खुलेगी, तो वो इस तरीके से खुलती है लैपटॉप के अंदर। अब आपको दोबारा से ए ए पे क्लिक करना है, रिक्वेस्ट मोबाइल वेबसाइट पे क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल वेबसाइट दोबारा से ओपन हो जाएगी जैसी मोबाइल में खुलती है। अभी यहाँ पर बहुत सारे लोगों को ना दिक्कत आती है, भाई हम कोई आर्टिकल रीड कर रहे होते हैं तो यहाँ पर हमारी आंखों पर ना बहुत ज्यादा स्ट्रेन पड़ता है। अब हम कोई ऐसा तरीका है कि इसको ब्लैक कर सकें और व्हाइट ब्लैक मतलब नाइट मोड इसके अंदर सफारी ब्राउजर के अंदर ला सकें। जी हाँ दोस्तों, पर ये चीज ना आपको अगर कोई नॉवल रीड कर रहे हैं, पर जैसे बहुत सारे डेटा लिखा हुआ है तभी ये चीज वर्क करेगी। आपको ए ए ए वाले बटन को प्रेस करके रखना है इस तरीके से, और ये देखिए ये पूरा का पूरा ब्लैक हो चुका है आर्टिकल। अब आप रात को रीड करें या कहीं भी रीड करें बहुत कूल लगेगा। यहाँ पर आपको ना सारी चीजें लिखी हुई लिखी हुई दिखाई देंगी। वापस आपका मन भर गया रीडिंग करने से, दोबारा से ए ए वाले बटन को प्रेस करके रखेंगे और ये देखिए सारी चीजें नॉर्मल हो चुकी हैं। बस ये चीज आप ध्यान रखें, या आप कोई आर्टिकल रीड कर रहे हो वेबसाइट पे, क्वारा पे या कहीं पे भी नॉवल पढ़ रहे हो तभी ये चीज वर्क करेगी। इसको अगर आप प्रेस करके रखते हैं, ये देखिए ये तभी चीज वर्क करेगी। अगर मैं बैक आके करता हूं भाई, बहुत सारे लोग बोलेंगे देखो भाई यहां तो वर्क नहीं रहा है, देखो भाई देखो, नहीं यहां पर नहीं करेगा ये वर्क, क्योंकि आप कोई आर्टिकल थोड़ी पढ़ रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से आप ये चीज कर सकते हैं अप्लाई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी ना तो भाई लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगती है इस तरीके की वीडियोस बनाने में। तो सी you soon in next.